नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम फिर से बात करेंगे दोस्तों केमिकल सेक्टर के एक दिग्गज stock के बारे में, जिसका जो रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है वो भी ज़बरदस्त है और रिटर्न ऑन इक्विटी है वो भी ज़बरदस्त है दोस्तों। इसी के साथ साथ यदि बात करें नेक्स्ट दस साल की, तो ये जो शेयर है वो फोर्टी प्लस का कंपाउंडिंग दे सकता है। इसी के साथ यदि बात करें हम हर साल जो है ये शेयर, ये stock जो है अपने प्रॉफिट को डबल कर रहा है, ठीक है। इसी के साथ हम बात करेंगे, उससे पहले मैं लेकर के चलता हूँ इसमें जो है आ, क्या क्वालिटी है क्या नहीं है। तो बात कर रहे हैं दोस्तों क्लीन साइंस एंड टेक्नोलॉजी की। इसकी अगर बात करें तो ये 2003 से जो है मार्केट में कंपनी केमिकल जो मैन्युफैक्चर बना रही है। और इसी के साथ यदि बात करें रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड तो वो 60 परसेंट का है और रिटर्न ऑन इक्विटी जो है 45 परसेंट का है, जो कि एक ज़बरदस्त है दोस्तों। अब मैं लेकर के चलता हूँ इसके रिजल्ट की तरफ। पहले देख लेते हैं कि stock जो है कितना ऊपर गया था। तो आप देखोगे जैसा कि ये करीब सत्ताईस सौ रुपये के आसपास गया था और फिलहाल जो है दो हज़ार रुपये, इक्कीस सौ के रुपये के आसपास जो है देखने को मिल रहा है। मतलब 500, 600, 700 रुपये के आसपास की इसमें गिरावट है। और ये stock जो गया था करीब उन सत्रह सौ रुपये के आसपास गया था डाउन में, लेकिन अभी जो है इक्कीस सौ रुपये के आसपास मिल रहा है। तो आप यदि एंट्री लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं दोस्तों इस शेयर में। अब मैं लेकर के चलता हूँ इसकी और क्वालिटी देख लेते हैं, उसके बाद हम देखेंगे दोस्तों कि क्या दूसरी क्वालिटी है, ये कंपाउंडिंग जो है कितना दे रहा है और कि, उस कंपाउंडिंग से जो है कितना पैसा बन सकता है। मुझे ये ऐसा लगता है कि दोस्तों ये पैंतीस से चालीस परसेंट के आसपास की जो है कंपाउंडिंग दे सकता है, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग है। और इसी के साथ यदि बात करें दूसरे केमिकल शेयर की, वो भी जो है अच्छी खासे रिटर्न दे रहे हैं। तो इसकी दूसरी बात करें पॉजिटिव पॉइंट्स की, तो इसका जो सी ए जी आर है वो जो है प्रॉफिट ग्रोथ का वो 48 परसेंट का है, 48 परसेंट का, जो कि ज़बरदस्त हो जाता है पाँच साल का। इसी के साथ यदि आप देखोगे रिटर्न ऑन इक्विटी वो 44 परसेंट की है। डिविडेंड पे आउट जो है कंपनी देती है वो 50 परसेंट के आसपास का है, वो भी अच्छा है दोस्तों। यदि बात करें कंपनी जो है डेट फ्री कंपनी मिलेगी आपको। यदि आप देखें कि इसका रिजल्ट डायरेक्ट लेकर के चलता हूँ, आप देखिए इसकी सेल जो है 2019 में तीन सौ तिरानवे, फिर 2020 में 419, फिर 512, तो लगातार जो है सेल जो है अच्छी खासी ग्रो कर रही है दोस्तों, ठीक है। इसी के साथ यदि आप देखोगे नेट प्रॉफिट तो वो भी दिखा देता हूँ आपको। मैं लेकर के चलता हूँ 2018 से 2021 के रिजल्ट की तरफ, नेट प्रॉफिट की तरफ। तो 2018 में आप प्रॉफिट देखोगे 49 करोड़ का, फिर अठानवे करोड़ का, फिर 140, फिर एक सौ अठानवे, लगभग लगभग जो है ये इसके जो प्रॉफिट है वो डबल हो रहे हैं, टू एक्स हो रहे हैं हर सालाना, ठीक है दोस्तों। तो कंपाउंडिंग ज़बरदस्त है इस शेयर की, तो मुझे लगता है आने वाले टाइम में जो है अच्छा खासा कंपाउंडिंग दे सकता है। फिलहाल सी एच आर की बात करें तो अभी शो नहीं कर रहा क्योंकि न्यू लिस्टेड कंपनी है, लेकिन इसके बावजूद जो है इसके नंबर बोलते हैं कि ज़बरदस्त जो है ये stock है। इसी के साथ देखोगे प्रॉफिट की ग्रोथ वो ज़बरदस्त देखने को मिलेगी, पाँच साल की फोर्टी नाइन, फिर सिक्सटी तीन साल की। और इसी के साथ जो है सेल्स ग्रोथ मतलब बिकवाली जिसको बोलते हैं, इसके प्रोडक्ट जो केमिकल है वो बिकता भी उसकी बिकवाली में जो है ग्रोथ हो रही है या नहीं हो रही वो भी दिखा देता है। पाँच साल की जो ग्रोथ है वो थर्टी परसेंट की, तीन साल की ट्वेंटी नाइन परसेंट के आसपास की जो है ग्रोथ है सेल में। अब देख लेते हैं दोस्तों इस कंपनी के पास जो है कितने पैसे हैं रिजर्व में। तो रिजर्व की बात करें तो 638 करोड़ की इस कंपनी के पास जो है रिजर्व है, पैसे हैं। इसी के साथ कर्ज आप देखोगे तो जीरो करोड़, एक रुपये का भी इस कंपनी के ऊपर कर्ज नहीं है, मतलब कि ये डेप्थ फ्री कंपनी है दोस्तों। अब मैं लेकर के चलता हूँ शेयर होल्डिंग पैटर्न की तरफ। शेयर होल्डिंग प्रमोटर की होल्डिंग की बात करें तो 78 परसेंट की होल्डिंग है, एफआई की 5 परसेंट की होल्डिंग है। एफआई की आप देखोगे तो जीरो से तीन फिर पाँच परसेंट, मतलब कि एफआई ने जो इसमें जो है अपनी एंट्री ले ली है और अपनी जो है होल्डिंग है वो इंक्रीज कर दी है। इसी के साथ साथ जो है डीआई ने भी जो चार परसेंट की होल्डिंग रखी, पब्लिक ने बारह परसेंट की होल्डिंग इस शेयर के अंदर रखी है दोस्तों। तो फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रॉन्ग ये शेयर हो जाता है। अब देख लेते हैं दोस्तों कि यदि ये जो शेयर है वो फोर्टी परसेंट का जो है सी जी आर दे, तो देखते हैं एस I P calculator से कि अगर हम पच्चीस सौ रुपये हर महीना लगाते हैं तो हमारे जो पैसे हैं वो कितने ग्रो कर सकते हैं चालीस परसेंट की कंपाउंडिंग के साथ। तो मंथली एस I P की में डालें तो पच्चीस सौ रुपये हर महीने डालेंगे हम, जिसका लगभग एक स्टॉक आएगा। और यदि रिटर्न की बात करें तो फोर्टी परसेंट की कंपाउंडिंग ले लेते हैं और देखते हैं कि पाँच साल बाद जो हमारे पैसे हैं वो कितने बन जाएंगे इस अकेले जो है शेयर से। तो यदि ये परफॉर्मेंस है सेम रहती है तो आपके जो पैसे हैं टोटल जो है पाँच साल बाद डेढ़ लाख की इन्वेस्टमेंट हो जाएगी जो कि हर महीने होगी, और वो जो इन्वेस्टमेंट है वो कन्वर्ट हो जाएगी चार लाख छिहत्तर हज़ार रुपये के अंदर दोस्तों। अब मैं लेकर के चलता हूँ नेक्स्ट दस सालों की तरफ कि दस साल बाद जो है पैसे कितने बन जाएंगे एसआईपी से। तो हमारी जो टोटल एसआईपी दस सालों तक वो हो जाएगी तीन लाख रुपए की, और एसआईपी कन्वर्ट हो जाएगी दोस्तों अड़तीस लाख रुपए की। मतलब कि तीन लाख रुपए लगा दिए होंगे उस टाइम तक, मतलब दस साल, दस साल तक टोटल, और वो पैसे कन्वर्ट हो जाएंगे दोस्तों लगभग अड़तीस लाख रुपए के अंदर दोस्तों। अब मैं लेकर के चलता हूँ नेक्स्ट पाँच साल के बाद देखते हैं कि पंद्रह सालों तक अगर होल्ड कर लेते हैं तो हमारा जो पैसा है वो कितना बन सकता है, क्योंकि लॉन्ग टर्म के लिए भी बहुत सारे दोस्त हैं कि वो लॉन्ग टर्म होल्ड करना चाहते हैं। तो अगर जो है आ, हमारी इन्वेस्टमेंट जो है टोटल पाँच पच्चीस सौ पच्चीस सौ रुपये करके वो हो जाएगी चार पॉइंट पाँच लगभग जो है चार लाख पचास हज़ार रुपये की, और ये जो इन्वेस्टमेंट है वो कन्वर्ट हो जाएगी दो करोड़ तिरासी लाख रुपए के अंदर। अगर जो है इसके प्रॉफिट ग्रोथ और कंपाउंडिंग जो है फोर्टी परसेंट की रहती है तो मुझे लगता है इसके जो नंबर आ रहे हैं ज़बरदस्त आ रहे हैं लगातार क्वार्टरली, और आने वाले टाइम में जो है ये अच्छी ग्रोथ दे सकती है कंपनी। तो मेरे अकॉर्डिंग जो है पंद्रह सालों के बाद आपके हाथों में जो है दो करोड़ अट्ठासी लाख रुपए होंगे दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हो कंपाउंडिंग से। और एसआईपी इसमें कंडीशन एक रहेगी, एसआईपी जो है कंटिन्यू करनी पड़ेगी, हर महीना जो है पच्चीस सौ रुपये का शेयर, एक शेयर वो जो है परचेज करना ही करना पड़ेगा। अब मैं लेकर के चलता हूँ, यदि हम एक बार पैसे डाल देते हैं पचास हज़ार रुपये तो हमारे जो लमसम जो है कैलकुलेटर से देखते हैं कि हमारा पैसा कितना बन सकता है, कितना ग्रो कर सकता है ये शेयर। तो एक बार सिर्फ एक बार पचास हज़ार रुपये के शेयर जो है परचेज कर लें, बाई कर लें, और चालीस परसेंट का कंपाउंडिंग रहे तो देखते हैं कि हमारे जो पैसे दस साल बाद कितने बनता है।
तो दोस्तों हमारे जो पैसे होंगे वो पचास हज़ार रुपये कन्वर्ट हो जाएंगे दोस्तों पचास हज़ार रुपये से चौदह लाख छियालीस हज़ार रुपये के अंदर, जो कि ज़बरदस्त है, मतलब कि आपके पैसे अट्ठाईस गुना तक हो जाएंगे दोस्तों, ठीक है। अब देख लेते हैं दोस्तों कि यदि हम जो है पंद्रह साल तक होल्ड करें तो कितना पैसा बन सकता है, और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ जो है पचास हज़ार की इन्वेस्टमेंट एक बार करने पर अभी फ़िलहाल की प्राइस पर। तो हमारा जो रेट जो प्राइस होगा दोस्तों वो होगा टोटल जो इन्वेस्टमेंट है पचास हज़ार की, वो कन्वर्ट हो जाएगी सतहत्तर लाख अठहत्तर हज़ार रुपये के अंदर, जो कि सिर्फ और सिर्फ पंद्रह साल होल्ड करने के बाद होगी दोस्तों। अब देख लेते हैं कि ये जो शेयर है वो बर्बाद नहीं होता, ख़राब नहीं होता, कोई दिक्कत नहीं आती है, तो और बीस साल तक ये कंपनी चल जाती है, तो हमारा जो इन्वेस्टमेंट है वो कितना बन जा बन जाता है पचास हज़ार से। तो हम हम यदि बीस हज़ार बीस साल तक होल्ड करते हैं पचास हज़ार रुपये, तो हमारे जो पैसे है वो कन्वर्ट हो जाएंगे चार करोड़ अठारह लाख रुपये के अंदर दोस्तों, जो कि एक ज़बरदस्त अमाउंट है जो। और ये रियलिटी होती है दोस्तों, अगर आप होल्ड करके चलते हो तो लंबे समय तक, और आप अपना टाइम जो है देते हो इसको, जितना लंबा चलोगे उतना ही कंपाउंडिंग जो है ज़बरदस्त आपको इफेक्ट दिखाएगा और अच्छा पैसा जो है ग्रोथ कर देगा।